हेलो दोस्तों, जब भी हम लॉंग टर्म हेल्थ और वेलनेस की बात करते हैं, तो ज़्यादातर लोगों का ध्यान केवल बाहरी शरीर पर होता है, और इंटर्नल हेल्थ पर याने अंद्रूनी शरीर पर बिल्कुल ही कम या यूं कह सकते हैं ना के बराबर फोकस होता है। एक अच्छी क्वालिटी का पेट्रोल या घटिया क्वालिटी का। जब हमारे शरीर की बात आती है, तो हम उसमें कैसी क्वालिटी का फ्यूल डालते हैं, या हम किस तरीके का खाना खाते हैं। functional health और longevity की बात करें, तो ये एक human body की capacity है, एक active और functionally independent life जीने की लंबे समय तक, बीना बीमार हुए, बीना immobility के और अपने useful life span तक। सरल भाशा में कहा जाए, तो long term health and wellness का एकी definition है, वो है healthy functional organs, इसका मतलब ये है कि आपके internal organs जैसे कि kidney, liver, heart, intestines, pancreas, respiratory system, brain, gallbladder और locomotory system अगर सही तरीके से function करते हैं, तो आप बीना किसी problem के एक लंबा जीवन जी सकते हैं, और इसको समझने के लिए, हमें functional health के इन four pillars को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा, जो की है wellness, lifestyle, nutrition और mindset. इस four part video series में हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे, कि ये चार pillars कैसे आपको functional health और longevity पाने में मदद कर सकते हैं. So stay tuned for one video every week, इस channel को subscribe करें और bell icon को click करें, so that you do not miss any video. Thank you.